हिमाचल प्रदेश में इन दिनों सेब का सीज़न है और इस बीच एक नई चर्चा छिड़ी है कि क्या 24 किलो की जो पेटी है, जो 24 किलो का एक जो एक दायरा रखा गया है, वो रखा जाना चाहिए या इसमें कोई छूट मिलनी चाहिए। किलो के हिसाब से सेब बेचने का राज्य सरकार ने फैसला किया है। तो ऐसे में जो ये नई व्यवस्था बनाई है, इसको लेकर चर्चा भी चल रही है। इसी विषय पर बातचीत करेंगे। Khabrain Abhi Tak के साथ खास बातचीत के लिए बागवानी एवं राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी हैं, उनसे चर्चा करेंगे। सर, जो सेब को लेकर एक जो बातचीत चल रही है, आपने बैठकें भी की और बागवानों को भी की तरफ से भी अलग अलग मत आ रहे हैं। अब राज्य सरकार इसमें क्या स्टेप लेने वाली है 24 किलो की जो पेटी को लेकर है?
पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि जो सेब है इस बार जो है बाय वेट ही बिकेगा और इसकी नोटिफिकेशन हमने काफ़ी पहले कर दी और ये नोटिफिकेशन जो है सभी स्टेक होल्डर्स के साथ एक नहीं कई बैठकों के बाद फैसला लिया गया। जो 24 किलो का जो एक लिमिट लगाया हमने कि मंडी में इससे ज़्यादा पेटियों में ना आए, ये भी जो है सभी की मांग थी कि यूनिवर्सल जो है कार्टन होना चाहिए। यूनिवर्सल कार्टन या जो यूनिवर्सल स्टैंडर्ड्स जो ग्रेडिंग का किया है, उस ग्रेडिंग के हिसाब से 24 किलो जो है मैक्सिमम जो है उस ग्रेड के हिसाब से पेटियों में आता है यूनिवर्सल, जिसको लोग कह रहे हैं। पर यूनिवर्सल है जो हमारा ग्रेडिंग का, तो वो भी जब हमने लागू किया, उन्हीं की बात को लागू किया जो उन्होंने मांग की। अब लोग कंफ्यूज हो गए हैं, कहते हैं कि पेटी 24 किलो का है या ग्रेडिंग 24 किलो का है। ग्रेडिंग के हिसाब से ही पेटी का ईजाद किया गया है। तो अब लोग इसमें थोड़ा जो है पिछले बार का कुछ मटेरियल भी पड़ा है, इसीलिए हमने इस बार जो है यूनिवर्सल ग्रेडिंग को जो है एक तरह से छूट दिया था कि आप चाहे टेलीस्कोपिक में लाएं, चाहे आप यूनिवर्सल ग्रेड करके लाएं, तो हर बात पे छूट रखा था। परंतु अभी कुछ मतलब मत ये बन रहा है ज़्यादातर लोगों का कि इस बार जो है यूनिवर्सल जो ग्रेडिंग है, जो स्टैंडर्डाइज किया जाता है, तो 24 किलो के करीब बैठता है। इसमें फिर मैं दोबारा ये स्ट्रेस करना चाहता हूँ कि डिमांड कर रहे हैं यूनिवर्सल का, यूनिवर्सल में बनता 24 किलो है। आप दोनों चीज़ों में फिर आप खुद कॉन्ट्राडिक्ट कर रहे हैं, एक कहते 24 किलो नहीं होना चाहिए और दूसरी तरफ से कह रहे हैं यूनिवर्सल सिस्टम अपनाओ। अगर यूनिवर्सल सिस्टम कार्टन का जो हम ग्रेडिंग के हिसाब से बना है तो वो 24 ही आता है। फिर भी हमने जो है इसके ऊपर अभी दोबारा जो हमें सभी के तरफ से जो अपने अपने विचार मिले हैं, बागवानों से मिले हैं, आड़तियों से मिला है, तो हमने अभी एक बैठक की पिछले कल भी, तो अभी और जो है राय हम ले रहे हैं और शीघ्र इस बारे में जो भी फैसला है वो हम करेंगे।
सर, आपको लगता है कि जो ये कन्फ्यूज़न की स्थिति जो उत्पन्न हुई है, क्या वजह रही होगी? क्या जो आड़ती है या जो बाहर से व्यापारी आ रहे हैं, कहीं उनका तो नहीं इसमें कोई इस तरह का प्रेशर बन रहा है या वो खरीदार खरीद इस तरह से कर रहे हैं कि बागबान कंफ्यूज हो गया?
मैं डायरेक्टली किसी के ऊपर जो है ये एलिगेशन लगाना नहीं चाहता, परंतु मुझे लग रहा है कि जो लोग यूनिवर्सल का डिमांड कर रहे हैं उनको थोड़ा सा इस बारे में जानकारी लेना चाहिए कि ये जो ग्रेडिंग जो है, जो यूनिवर्सल ग्रेडिंग जो हमने ईजाद किया है, जिसको स्टैंडर्डाइज किया है, जिसका हमने डिटेल आपको दिया है, अगर उस हिसाब से ग्रेडिंग करेंगे तो वो यूनिवर्सली तो जा रहा है। तो उसके बावजूद अगर लोग इसमें अभी अगर इसको इमीडिएट लागू नहीं करना चाह रहे हैं या इसको पोस्टपोन करना चाह रहे हैं या कोई और सोच रहे हैं, तो हम सबके विचार जान रहे हैं और विचार जानकर हम मार्केट में किस किस्म का मतलब कोई दिक्कत ना हो उस पर हमने जो है कहा कि पुनर्विचार कर रहे हैं, तो शीघ्र इसका फैसला करेंगे। पर सेब बिकेगा बाय वेट, ये ये मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि किलो के हिसाब से बिकेगा और जो गत्ते का रेट नहीं मिलेगा। अब लोगों ने ये भी हल्ला पाया कि दो किलो जो है काटा जा रहा है, दो किलो सेब का नहीं काटा जा रहा है, दो किलो जो है आपका कार्टन है, जो उसका पैकिंग मटेरियल उसका काट रहे हैं, वो जो जायज़ भी है। तो ये कहना भी गलत है कि दो किलो जो है सेब के मतलब उसका काटा जा रहा है। तो हमने किलो के हिसाब से सेब के बिक्री करनी है ना, हमने गत्ते का बिक्री थोड़ी करना है।
सर, इसके अलावा क्योंकि आजकल मानसून सीज़न जो है वो एक्टिव है, प्रदेश में नुकसान बहुत ज़्यादा हो चुका है, लगभग जानकारी है कि 300 करोड़ के आसपास का नुकसान है। सर, क्या केंद्र से कोई मदद मिल पाई है या डिमांड आपकी तरफ से की गई है? और अभी भी जो नुकसान आने वाले समय में कई भूस्खलन जो संभावित क्षेत्र है आपके किन्नौर भी उसमें शामिल है, वहाँ किस तरह की इस तरह के एहतियातन कदम जो उठाए जा रहे हैं?
ये जो प्राकृतिक आपदाएँ हैं, आप देख रहे हैं कि हर साल दर साल इसमें कुछ ना कुछ हो ही रहा है। कभी ज़्यादा बारिशों के कारण है, कभी सूखे के कारण है। तो इन प्राकृतिक आपदाओं के लिए हमारे जो भी नियम बने हुए हैं उसके तहत हम जो अभी कार्रवाई वो कर रहे हैं। जैसे अभी भारी बारिशों के कारण हमारे नुकसान हुआ है, सड़कों का है, पेयजल योजनाओं का है, हमारे बागवानों का भी नुकसान हुआ है। तो सबका मूल्यांकन करके हम केंद्र को एक रिपोर्ट जो है समय समय पे भेजते रहते हैं। और उसके साथ में हमने अभी जो नुकसान हुआ है, अब फसल नुकसान में तो आप जानते हैं कि इसमें कोई ज़्यादा हम राहत दे नहीं पाते, खाली राहत होता है, कोई कंपनसेशन नहीं होता है। पर सड़कों को रिपेयर करना है, पानी की योजनाओं को करना है, या जिनके मकान इसमें जो है डैमेज हुए हैं या पशुधन का नुकसान हुआ है, कई जगह पे लोगों की जानें भी गई है, इनमें राहत देने के लिए हमने अभी छप्पन करोड़ एक और पंद्रह करोड़ अलग से हमने जिलाधीशों को जारी कर दिया है, ताकि ये जो हम एक राहत की हमारी जो स्कीम है उसके तहत इनको तुरंत जो है फौरी राहत मिले।
सर, क्या केंद्र से कोई मदद मिल पाई है अभी या डिमांड रहेगी आपकी कि अभी कुछ दिन पहले जो गृह मंत्रालय ने भी एक जारी किया था कि हम कुछ असिस्टेंस जो है राज्यों को दे रहे हैं?
नहीं, केंद्र सरकार को जब हम मामला भेजते हैं तो कुछ समय तो लगता ही आने में, तो तो अभी पहली बार नहीं है, वो पहले से ऐसे चला है। पर हमने ये हमेशा जो है मांग की केंद्र से कि जो राहत का मूल्यांकन जो करके हम भेजते हैं और जो उसका वो लोग मूल्यांकन करते हैं, उसमें समय में जो है थोड़ा पाबंदी लगाया जाए और बहुत लंबा बीच में विलंब नहीं होना चाहिए, लोगों को जो है राहत, फौरी राहत तुरंत मिले, उसके लिए हम इनसे हमेशा निवेदन करते रहते हैं।
सर आखिरी प्रश्न है, जो विदेश जाने का एक कार्यक्रम जो स्टडी टूर जो भांग की खेती को लेकर, उसको लेकर सर क्या अपडेट है और किस तरह की स्टडी वहाँ से की जाएगी और आपको अभी तक जो फीडबैक लोगों से मिली है क्या लग रहा है भांग की खेती को लेकर जो लोगों ने राय दी है उसका कैसे यहाँ पर व्यावसायिक या जो मेडिसिनल यूज़ के लिए इसकी खेती को कर सकते हैं?
भांग की खेती के लिए जो है विधानसभा में प्रस्ताव आया था और उस प्रस्ताव पे माननीय मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सुक्खू ने एक सर्वदलीय जो है कमेटी का गठन किया और उस कमेटी को हमें जो जिम्मेवारी मिली है, जिसमें अध्यक्ष मुझे बनाया गया है, तो हमने जो है पूरे प्रदेश के विभिन्न जिलों का दौरा किया है और जनप्रतिनिधियों से मिले हैं जो हमारे पंचायती राज संस्थाओं से हैं और भी अन्य लोगों से, जैसे जो इसमें कोई काम में लगे हैं, तो उससे हमें जो है जो फीडबैक मिला है अभी तक जो है सभी चाहते हैं कि इसका जो है इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए, मेडिसिनल यूज़ के लिए और अपने व्यवसाय के रूप में या रोज़गार जो है सृजित करने के लिए ये बेहतर जो है काम हो सकता है। तो जहाँ तक विदेश यात्रा की बात है, अभी स्टडी का पार्ट है, कोई विदेश में सैर सपाटे के लिए तो टीम जाएगी नहीं, क्योंकि हमें जो है बहुत सारे जो विदेशी फर्म्स हैं जो हिमाचल में काम करना चाहते हैं बांग के ऊपर इंडस्ट्रियल या मेडिसिनल में, तो वो भी कह रहे हैं कि आके जो वो वहाँ काम कर रहे हैं उसको यहाँ कैसे किया जा सकता है उसकी स्टडी करें, क्योंकि हिमाचल का नाम जो है यहाँ जो है हिमाचल की जलवायु उस किस्म का है, यहाँ पर जो है लॉ एंड ऑर्डर ठीक है, तो लोग यहाँ पर इंडस्ट्री लगाना चाहते हैं, तो अगर जाने की ज़रूरत होगी जाएंगे हम विदेश भी।
बिल्कुल, बागबानी एवं राजस्व मंत्री जगत सिंह नेगी Khabrain Abhi Tak के साथ थे और इन्होंने कहा कि जो सेब को लेकर राज्य सरकार ने स्पष्ट मत बनाया है कि किलो के हिसाब से यानी वजन के हिसाब से ही सेब बिकेगा, लेकिन जो कुछ कन्फ्यूज़न है, कुछ चर्चा जो चल रही है उसको लेकर बैठकों का दौर चला है। आने वाले समय में भी बैठकें की जाएंगी और जो एक एक आम राय जो बनती है उसके बाद तय किया जाएगा कि जो 24 किलो की एक रिस्ट्रिक्शन लगी है उस पर क्या करना है। वीडियो जर्नलिस्ट अंकुर के साथ प्रदीप ठाकुर, शिमला।